नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर, मैं हूं आदेशपुरी। बिहार में फर्जी शिक्षकों के लिए निगरानी विभाग जो है लगातार अल्टीमेटम पर अल्टीमेटम देते जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद जो शिक्षक हैं उन पर जू तक नहीं रेंग रहा है। आपको बताएं कि शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने एक माह का वक्त दिया है वैसे शिक्षक जिन्होंने अपना सर्टिफिकेट अभी तक अपलोड नहीं किया है, वो लिंक जो कि आई जो कि विभाग के द्वारा दिया गया है और उनमें कहा गया था कि इस पर आपने जितने भी सर्टिफिकेट हैं उसको अपलोड करें। आपको बता दें कि जब 2005 से लेकर 6 से लेकर 2015 तक शिक्षकों की बड़ी पैमाने पर भर्तियां हुई, नियोजन के माध्यम से भर्ती किया गया। और आपको बताएं कि ऐसे में सूचनाएं मिली कि बहुत बड़ी संख्या में फर्जी शिक्षक, जो कि कागजात उन्होंने फर्जी उपयोग किया और वो शिक्षक बन गए। मामला हाई कोर्ट गया और हाई कोर्ट ने निर्देश दिया निगरानी विभाग को कि आप इसकी जांच करें। लगभग पाँच सालों से ये जांच चल रहा है, लेकिन अभी तक पूरा नहीं हुआ। कारण ये है कि नियोजन केंद्रों के द्वारा सर्टिफिकेट नहीं उपलब्ध कराया गया। ये कहा गया कि एक लाख जो के आसपास जो फोल्डर हैं वो गायब हो गए हैं, नहीं मिल रहे हैं, चूहा कुतर गए या फिर वो डिस्ट्रॉय हो गया। ऐसे में शिक्षकों को ही ये जिम्मेवारी दी गई कि आप अपना डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो दिए गए लिंक, लिंक पर अपलोड करें। नहीं करने पर आपकी नौकरी तो जाएगी ही, जिस जो आपने वेतन लिया है वो भी वसूली किया जाएगा। चलिए आपको हम पूरा जो प्रकरण अभी है उसे हम बताते हैं। राज्य के सरकारी विद्यालयों में पंचायती राज एवं नगर निकाय नियोजन इकाइयों द्वारा बहाल ऐसे शिक्षक जिनके प्रमाण पत्र की निगरानी जांच नहीं हुई है, उनके लिए राज्य सरकार ने अंतिम मोहलत के रूप में एक माह का समय दिया है। ऐसे शिक्षकों की संख्या अट्ठासी हज़ार है। इन्हें इसी माह 21 जून से लेकर 20 जुलाई तक अपने प्रमाण पत्र विभाग द्वारा एनआईसी की मदद से बनाए गए वेब पोर्टल पर अपलोड करना होगा। ऐसा नहीं करने वाले शिक्षकों की नियुक्ति को अवैध मानते हुए उनकी सेवा समाप्त कर दी जाएगी। साथ ही उनको अब तक प्राप्त वेतन की राशि भी आ, उनसे मांग लोक मांग वसूली अधिनियम प्रावधान के तहत वसूल की जाएगी। प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने गुरुवार को बताया कि अब तक जिन शिक्षकों के प्रमाण पत्रों से संबंधित फोल्डर निगरानी अन्वेषण ब्यूरो को डीईओ द्वारा उपलब्ध नहीं कराए गए हैं, उनके फोल्डर को उपलब्ध कराने के लिए अंतिम विकल्प के तौर पर विभाग के द्वारा एक वेब पोर्टल तैयार किया गया है। इस पोर्टल पर जिलावार वैसे शिक्षकों की सूची अपलोड की गई है जिनकी नियुक्ति से संबंधित अभिलेख जांच हेतु निगरानी विभाग को उपलब्ध कराया जाना है। आपको बता दें कि 6 दिसंबर 2016 को पटना हाईकोर्ट द्वारा दिए गए आदेश के अनुपालन में पंचायती राज संस्थान एवं नगर निकाय संस्थान के तहत 2006 से लेकर 2015 की अवधि में नियुक्त सभी शिक्षकों के प्रमाण पत्र की निगरानी जांच की जानी है। इस आदेश के करीब साढ़े चार साल बाद भी ऐसे करीब तीन लाख दस हजार शिक्षकों में से एक लाख तीन हजार नौ सौ सत्रह शिक्षकों के नियोजन फोल्डर अप्राप्त हैं। मई में शिक्षा विभाग ने सभी डीईओ को ऐसे शिक्षकों के ब्यौरे जिले के एनआईसी के वेबसाइट पर अपलोड करने को कहा था। तो अट्ठासी हज़ार ऐसे शिक्षकों के नाम भी उजागर हुए हैं जिनकी जांच अभी बाकी है। मार्च से 15 जून के बीच पंद्रह हज़ार शिक्षकों के फोल्डर प्राप्त हो जाने से यह संख्या एक लाख अट्ठासी हज़ार पहुंच गई है। आपको हम बताते चले कि कौन-कौन से सर्टिफिकेट उन्हें अपलोड करने हैं। वेब पोर्टल पर उपलब्ध प्रमाण में संबंधित शिक्षकों को, को मूल प्रमाण पत्रों जैसे कि मैट्रिक का अंक पत्र, प्रमाण पत्र, इंटर का अंक पत्र, प्रमाण पत्र, स्नातक का अंक पत्र, प्रमाण पत्र, शिक्षक प्रशिक्षण का अंक पत्र एवं प्रमाण पत्र, दक्षता परीक्षा अथवा टीईटी उत्तीर्णता प्रमाण पत्र, अनुभव प्रमाण पत्र बीस प्रतिशत वेटेज हेतु, मेधा सूची, नियुक्ति पत्र, जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र की स्कैन कॉपी 21 जून से 20 जुलाई के बीच आपको उपलब्ध कराना है। और इसके लिए जो वेबसाइट दिया है उसका है H T T P state Bihar dot G O V dot in. उसके बाद है आपको education Bihar citizen home H T M L उपलब्ध है। तो आप देख सकते हैं कि ये जो लिंक जो दिया हुआ है इस पर लिंक पर उपलब्ध कराना है आपको। आपको बता दें कि अभी तक जो है 1500 शिक्षकों पर एफआईआर दर्ज भी हो चुका है और बिहार में जो है बहुत बड़े पैमाने पर फर्जी शिक्षकों की बहाली हो गई, भाई भतीजावाद चला, पैसे का लेन देन चला, ऐसे आरोप लगते हैं। क्योंकि आपको बताएं कि जो नियोजन प्रक्रिया अपनाई गई थी उसमें मुखिया और जो नगर निकाय के जो सदस्य होते हैं, अधिकारी पदाधिकारी होते हैं, उनके हाथों में रखा गया और इसके कारण आरोप लगा कि जो भर्ती हुई शिक्षकों की बिहार में, उनमें बहुत बड़े पैमाने पर भाई भतीजावाद, पैसे का लेन देन हुआ और वैसे लोग शिक्षक बन गए जो कि मैट्रिक पास भी नहीं थे, वैसे लोग शिक्षक बन गए जो कि उसकी पात्रता नहीं रखते थे। और ऐसे में मामला हाई कोर्ट जाता है और हाई कोर्ट के आदेश के बाद ये पूरी जांच जो है निगरानी के हवाले कर दी जाती है। लेकिन डॉक्यूमेंट्स नहीं होने के कारण लगातार निगरानी विभाग और शिक्षा विभाग द्वारा जिलों को ये सूचनाएं दी जाती है कि आप डॉक्यूमेंट्स जमा करें और हमेशा उसमें लेट हुआ और इस कारण अब जो है शिक्षा विभाग काफ़ी सख्त हुआ है। हालांकि ये बताएं कि ऐसी जो आदेश जो है वो पहले भी कितने बार आ चुके हैं, लेकिन शिक्षकों पर इसका कोई असर नहीं होता है। अब देखने वाली बात है कि 20 जुलाई तक समय दिया गया है, क्या इसमें जो अट्ठासी हज़ार शिक्षक हैं वो अपना सर्टिफिकेट अपलोड कर देते हैं या नहीं करते हैं। अगर नहीं करते हैं तो शिक्षा विभाग क्या कार्रवाई करती है, ये भी देखने वाली बात है। लेकिन फ़िलहाल आपको बता दें कि शिक्षा विभाग काफ़ी सख्त रुख अपनाया है और अट्ठासी हज़ार शिक्षकों को एक महीने के अंदर अपना डॉक्यूमेंट्स दिए गए वेबसाइट पर अपलोड करना है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल न्यूज़ पीआर को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।